हेलो दोस्तों, अगर आपके भी फ्रिज में पड़ी है पत्ता गोभी और आप सब्जी नहीं बनाना चाहते हैं और ऐसा कुछ बनाना चाहते हैं जो खाने में भी टेस्टी हो, हेल्दी हो और फटाफट से ख़त्म भी हो जाए, तो चलिए देर किस बात की शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा पीस ली है पत्ता गोभी और इसको हम यहाँ पर काट लेंगे काफ़ी लंबे लंबे भाग में, मतलब लंबे लंबे हमें इसके पीसेस करने हैं, ज़्यादा हमें इसको छोटे छोटे नहीं रखने हैं, बस थोड़ा पतले हो और लंबे हो। तो आप देख ही सकते हैं जिस तरीके के मैं यहाँ लंबाई में पीसेस निकाल रही हूँ, बिल्कुल इसी हिसाब से हमें इसको काटना है। तो आप इसको ना तो ग्रेट करें, ना कद्दूकस करें और ना ही बारीक चॉप करें, बस इस तरीके से हमें इसके लंबे लंबे लच्छे निकाल कर तैयार करने हैं। तो लच्छे हमारे निकल चुके हैं। तो अब हम यहाँ पर लेंगे एक बाउल, मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें हम इन लच्छों को डालेंगे। साथ में डालेंगे चार पाँच कलियाँ लहसुन की लंबी लंबी कट कर कर, और साथ में ही डालेंगे दो तीन हरी मिर्ची तीखे के लिए, और एक डाला है मीडियम साइज़ का प्याज रफली चॉप कर कर। और साथ में ही अब हम यहाँ डालेंगे कुछ बेसिक से मसाले, जैसे एक चौथाई चम्मच जाएगा धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जाएगा कश्मीरी मिर्च, और रंगत के लिए जाएगी एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, और स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, और तीखी के लिए जाएगी एक चौथाई चम्मच कुटी हुई मिर्च, और थोड़ा सा ही जाएगा इसमें यहाँ पर गरम मसाला। अब मसालों को पत्ता गोभी में अच्छे से मिक्स दे देंगे, क्योंकि हमने नमक भी डाला है। नमक डालने से पत्ता गोभी थोड़ा सा पानी रिलीज़ कर देगी, तो इससे होगा ये कि हमें पानी का आगे अंदाज़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर लिया मैंने एक कच्चा आलू, जिसको मैंने पहले से छील लिया था, बस यहाँ पर मैं इसको सीधा डायरेक्टली धोकर कद्दूकस कर रही हूँ। आप यहाँ पर उबला हुआ आलू भी ले सकते हैं अगर आपके पास फ्रिज में पहले से ही ऑलरेडी है, पर कच्चा आलू डालने से इस नाश्ते में जो क्रिस्पीनेस आएगा वो इतने उबले आलू को डालने से नहीं आएगा। तो हो सके तो कच्चा आलू डाल के ही आप इस तरीके से इस सारे मिक्सचर को मिक्स दे दीजिए। अब इसमें हम यहाँ पर डालेंगे आधा कप चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इस नाश्ते को सूजी से भी बना सकते हैं। और साथ में ही डाल दिया हमने एक चौथाई चम्मच कच्चा जीरा। जीरे के साथ आप यहाँ अजवाइन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, डाइजेशन के लिए बहुत बढ़िया होती है। और साथ में डाला है एक चुटकी हमने यहाँ पर कलौंजी, जिसे मगरेला भी कहते हैं, और थोड़ा सा डाला है हमने यहाँ पर चाट मसाला, और साथ में लिया है हरे धनिए की कटी हुई पत्तियाँ। अब इन सारी चीज़ों को फिर दोबारा अच्छे से मिक्स दे देंगे। जो हमने इसमें चावल का आटा डाला है वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके लिए हम यहाँ पर करेंगे क्या, यहाँ पर डालेंगे हम थोड़ा सा पानी। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालकर ही हमें इसका अंदाज़ा ले लेना है। हमें इसका बिल्कुल एक सेमी थिक डो लगाना है, मतलब यह है कि लिक्विड बिल्कुल से नहीं करना है, थोड़ा सा ही पतला हो, बस इतना इसमें हमें पानी डालना है। तो आप देख ही सकते हैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के मैं इसको हाथों से यहाँ अच्छे से मसल रही हूँ। आप ये काम चमचे से भी कर सकते हैं, पर मुझे चमचे से इतना अच्छा नहीं लग रहा था तो मैंने सीधा डायरेक्टली हाथ से ही इसको करा है। हो सकता है आपको हाथों में मिर्च लग जाए तो थोड़ा सा सावधानी से ज़रूर करिएगा। तो ये मिक्सचर बनकर हमारा रेडी हो गया। बिल्कुल इसी तरीके की परफेक्ट कंसिस्टेंसी हमें यहाँ पर चाहिए।
अब गैस पे चढ़ा लिया हमने एक पैन। आप सादा तवा या नॉन स्टिक तवा भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास आसानी से उपलब्ध हो। उसके बाद इसे थोड़ा सा नीचे से चिकना कर लीजिए कोई भी कुकिंग ऑयल लगा के, और एक चमचा भर के इस बैटर को डाल के आप हाथ से फैला दीजिए। मैं आपको यहाँ पर दोबारा कहूँगी, आप ये काम स्पैचुला या चमचे से भी कर सकते हैं, जैसे भी आपको सुविधाजनक लगे। तो मैंने हाथ से ही फैलाया है, पर साइड से जो किनारे हैं मैं इनको स्पैचुला से इस तरीके से थोड़ा सा शेप में ले आऊँगी। आप चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं, पर यह है कि शेप में करने से जो हमारा नाश्ते का लुक है वो अच्छा दिखेगा। और बस अब इसे लो फ्लेम पर हम एक मिनट के लिए लीड लगाकर इसको अच्छे से कुक होने देंगे। और एक मिनट के बाद लीड हटाकर आप नाश्ते को चेक कर लीजिए। कोई भी स्पैचुला इस तरीके से नीचे डालकर देख लीजिए, जो हमारी जो परत है नीचे वाली वो अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो इसका मतलब अब आप नाश्ते को पलट सकते हैं। तो नाश्ते को पलटने के लिए आप स्पैचुला या इस तरीके से प्लेट का भी सहारा ले सकते हैं, जो भी आपको सुविधाजनक लगे। तो मैंने यहाँ पर प्लेट से ही पलटा है। प्लेट में निकाल कर फिर दूसरी साइड से इस नाश्ते को मैं नीचे से भी अच्छे से सिकने दूंगी। तो एक साइड आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्रिस्प हो गई है और कितने मज़े का कलर आया। बस इसी तरीके से दूसरी साइड भी हम सेक लेंगे। इस नाश्ते को बनाने का एक तरीका और है, अगर आप इसको बड़े हिस्से में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से इसकी टिक्कियाँ भी बना सकते हैं या फिर पकोड़े भी उतार सकते हैं। बस जो हमारा पत्ता गोभी का मिक्सचर है उसको आप टिकिया की शेप इस तरीके से देकर और इस तरीके से पैन में डाल दीजिए और जब नीचे से ये अच्छे से क्रिस्प हो जाए तो इसको आप पलट दीजिए। बिल्कुल इसी तरीके से है जैसे हमने पहला वाला नाश्ता बनाया पत्ता गोभी का, बिल्कुल उसी तरीके से इसका भी देखिए कलर कितने मज़े का आया है और अच्छे से हमारे ये बढ़िया सिक चुका है। तो चलिए नाश्ते को हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। घर के बच्चे हों या फिर बड़े, बाहर की चाउमीन या फिर मंचूरियन में पत्ता गोभी को खाना तो वो बहुत पसंद करते हैं, पर जैसे ही घर में पत्ता गोभी की सब्जी बनाने का टाइम आता है ना तो नाक मुंह सिकोड़ने लग जाते हैं। और पत्ता गोभी कितनी हेल्दी है ये बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अब आप पत्ता गोभी को बनाने की फ़िक्र छोड़िए और इस तरीके से पत्ता गोभी का ये एकदम नया और यूनिक सा नाश्ता ज़रूर बना के बच्चों को और बड़ों को सबको घर में खिलाइए। सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। अब आप बच्चों को सुबह के लंच में या टिफ़िन में भी इस नाश्ते को बनाकर फटाफट से दे सकते हैं, वो भी बिना किसी झंझटबाजी के। और आप देख ही सकते हैं ऊपर की परत हमारी कितनी क्रिस्प है और अंदर से नाश्ता कितना सॉफ्ट है। तो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।